Hello to everyone, this is Sujeet Singh. Welcome to all my lovely audience on my YouTube channel. और इस चैनल पर हम बात करते हैं Biology लेक्चर्स की क्लास 11th, क्लास 12th और NEET एस्पायरेंट्स के लिए। तो अभी की जो करंट सीरीज चल रही है वो है Evolution. Evolution class 12th का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इस सीरीज़ का ये थर्ड पार्ट है बच्चे। तो अभी तक अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट करो ताकि सारी notification और अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिले। और अगर आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट को भी देख सकते हैं। और साथ में साथ मुझे Instagram पर फॉलो कीजिए, यहाँ से भी आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट नोट्स और बहुत सारे निमोनिक्स मिलेंगे जो Biology के टर्म को याद करने में, रिकॉल करने में बहुत हेल्प करेंगे। और अगर कोई भी आपको स्टडी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो मेरे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो बेसिकली हमने अभी तक जो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट में चीज़ों को अंडरस्टैंड किया है, वहाँ पर हमने ये अंडरस्टैंड किया कि, अ, बिग बैंग थ्योरी क्या है, ओरिजिन ऑफ लाइफ कैसे हुई है, ठीक है। तो अभी अगर मैं बात करूं बच्चे कि जो भी थ्योरीज हमने पढ़ी, जो भी हमने थ्योरीज को अंडरस्टैंड किया, theory of origin of life, ठीक है, इसमें हमने बात क्या किया बच्चे कि जो फर्स्ट थ्योरी थी ना बच्चे, डिफरेंट डिफरेंट, uh, थ्योरीज को प्रपोज किया गया था और वहाँ से उस प्रपोज थ्योरी के, के थ्रू हमने ये अंडरस्टैंड किया कि जो लाइफ का ओरिजिन है हमारे अर्थ पर वो किस तरीके से हुआ, ठीक है। तो बहुत सारी थ्योरी हैं जिसमें से पहली थ्योरी जो थी बच्चे उसे हम बोलते हैं theory of special creation, theory of special creation. Second जो थ्योरी थी बच्चे उसे हम बात करते हैं थ्योरी ऑफ कॉस्मोजिक थ्योरी, ठीक है, थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया भी बोलते हैं बच्चे, पैनस्पर्मिया भी बोलते हैं। या इसी थ्योरी का दूसरा जो नाम है वो कॉस्मोजोइक थ्योरी भी हम बात करते हैं, ठीक है। तीसरी जो थर्ड थ्योरी है बच्चे, और ये सभी थ्योरी जो हैं बच्चे, आ, डिफरेंट डिफरेंट, आ, टाइम इंटरवल्स पे दी गई थी और इनसे हमने अंडरस्टैंड किया कि ओरिजिन ऑफ लाइफ किस तरीके से हमारे अर्थ पर लाइफ ओरिजिनेट हुई थी, ठीक है। उसके बाद, अ, नेक्स्ट थ्योरी जो आती है बच्चे उसे हम बोलते हैं theory of, theory of spontaneous जनरेशन। एंड इसके बाद जो थ्योरी आती है बच्चे, इसको हम बोलते हैं थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution. ठीक है, अब देखो बच्चे, जो यहाँ पर फर्स्ट थ्योरी है थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन में हमने बात किया कुछ रिलीजियस थिंग के बारे में कि जो अर्थ पर लाइफ को ओरिजिन हुई है वो गॉड के थ्रू हुई है। ठीक है, कुछ सुपर नेचुरल पावर्स के थ्रू अर्थ पर uh, बहुत ढेर सारे प्लांट्स फॉर्म हो गए, बहुत ढेर सारे एनिमल्स फॉर्म हो गए। तो ये थ्योरी जो है बच्चे रिलीजियस से कनेक्टेड करके लोगों ने इसको डिस्क्राइब किया कि जो अर्थ पर लाइफ का ओरिजिन हुआ है वो गॉड के थ्रू हुआ है। ठीक है, भगवान के थ्रू हुआ है। भगवान ने क्या किया, बहुत सारे हमारे अर्थ पर बहुत सारे प्लांट, बहुत सारे एनिमल, बहुत सारे इनको फॉर्म किया और वहाँ से हमारी लाइफ की ओरिजिन हुई। बट कुछ टाइम बाद क्या हुआ, ये थ्योरी भी क्या हुई, रिजेक्ट हो गई। ठीक है, फिर उसके बाद बात करते हैं बच्चे थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया के बारे में। तो इस थ्योरी में बेसिकली हमने ये अंडरस्टैंड किया बच्चे कि जो बहुत सारे साइंटिस्ट ये बिलीव करते हैं कि जो लाइफ हमारे अर्थ पर ओरिजिन हुई है ये किसी दूसरे प्लेनेट से क्या हुई है, आई हुई है। ठीक है, तो आप कह सकते हो इसको कि बहुत सारे साइंटिस्ट ये मानते हैं बच्चे कि जो दूसरे प्लेनेट पर जो लाइफ है वहाँ से जो लाइफ है दूसरे प्लेनेट से हमारे अर्थ पर आकर के कनेक्ट हुई। ठीक है, तो इसमें आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि some scientist believe that life has come from earth from other planet और आउटर सोर्स फ्रॉम अर्थ। ठीक है, थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस में हमने बात किया कि यहाँ पर जो लाइफ है ना वो अपने आप क्या हुई, फॉर्म हो गई। बट ये भी थ्योरी कुछ टाइम बाद क्या हो गई, रिजेक्ट हो गई। और फोर्थ थ्योरी में अगर हम बात करें थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution में, तो यहीं से आपका एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बच्चे, इस चीज़ को आप अंडरस्टैंड किया कि ये जो थ्योरी है ना ये किसने प्रपोज किया, तो आप याद रखना बच्चे, proposed by Oparin and Haldane. किसके थ्रू प्रपोज की गई थी बच्चे, तो ओपरिन और हाल्डेन के थ्रू प्रपोज की गई थी। ये बात आप हमेशा याद रखना। और इसी को एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किसने किया था, तो स्टेनले मिलर और यूरे ने क्या किया, इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया। ठीक है, तो अब देखो बेसिकली अगर मैं इस थ्योरी के बारे में, fourth theory means chemical evolution के बारे में बात करूं, तो हमने यहाँ पर ये अंडरस्टैंड किया कि ये किसके थ्रू प्रपोज की गई थी, तो ओपरिन और हाल्डेन ने इसको क्या किया था, प्रपोज किया था। ये आप याद रखना बच्चे। दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूं यहाँ पर दूसरा पॉइंट अगर मैं बात करूं तो उन्होंने ये बोला कि जो ये लाइफ है ना वो ऑलरेडी क्या है बच्चे, वो प्री एग्जिस्ट कर रही थी, ठीक है। तो आप इसमें मेंशन कर सकते हो ओपेरिन और हाल्डेन ने जब ये थ्योरी को प्रपोज किया था तो उन्होंने ये बोला, they proposed that first life, that first life from could have come from pre-existing, pre-existing non-living organic, non-living organic molecule, ठीक है। अब देखो इसी चीज़ को हम अगर अंडरस्टैंड करें तो लाइक हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर, लाइक आरएनए की बात कर रहे हैं, ठीक है, लाइक हम प्रोटीन की बात कर रहे हैं और अदर बायोमॉलिक्यूल्स या मॉलिक्यूल्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ओपेरिन एंड हाल्डेन ने, हाल्डेन ने क्या प्रपोज किया, इन्होंने ये बोला कि जो लाइफ, फर्स्ट लाइफ जो है ना बच्चे, वो कहाँ से आई है, तो वो pre existing non living organic molecules के थ्रू आई है। ये बात समझ में आ रही है। अब इसी चीज़ को, क्योंकि जो प्रिमिटिव एनवायरनमेंट था उस टाइम पर अर्थ पर 4 बिलियन ईयर एगो, फिर वहाँ से धीरे धीरे क्या हुआ, एनवायरनमेंट चेंज होता गया और वहीं पर हमने अंडरस्टैंड किया बिग बैंग थ्योरी के बारे में। तो अगर आपने अभी तक क्लासेस को नहीं देखा है तो आप प्रीवियस ईयर, प्रीवियस वीडियो में जा कर के देख सकते हैं बच्चे। तो हमने वहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग वे में इन चीज़ों को अंडरस्टैंड किया है और वहाँ से भी आप कॉन्सेप्ट्स को बिल्डअप कर सकते हो, ठीक है। तो अभी जो हमारे सामने जो क्लास चल रही है वो क्लास थर्ड है बच्चे, और इसमें हमने बेसिकली अंडरस्टैंड कर रहे हैं बच्चे कि जो केमिकल Evolution है ना, लाइफ, ओरिजिन ऑफ लाइफ को जो ओपेरिन और हाल्डेन ने प्रपोज किया था उसको एक्सपेरिमेंटली किसने प्रूव किया था, तो मिलर, स्टैनले मिलर और यूरे ने प्रूव किया था, ठीक है। अब देखो इसी चीज़ को अगर हम अंडरस्टैंड करें तो ये किसका एक्सपेरिमेंट है बच्चे, मिलर का एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। इन्होंने क्या किया बच्चे कि जो उस टाइम का प्रिमिटिव, अ, एटमॉस्फेयर का कंसंट्रेशन था, अ, एटमॉस्फेयर की जो कंडीशंस थी ना बच्चे, उसको लेबोरेटरी के अंदर क्या किया इन्होंने, क्रिएट किया, ठीक है। और जब क्रिएट किया तो इन्होंने देखा कि जो इलेक्ट्रोड्स थे उसकी हेल्प से क्या फॉर्म किया, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। इलेक्ट्रोड की हेल्प से क्या, अ, क्रिएट किया, तो create a electric डिस्चार्ज, ठीक है। अब देखो इस कोनिकल फ्लास्क के अंदर क्या-क्या है बच्चे, तो इस कोनिकल फ्लास्क के अंदर मीथेन है, अमोनिया है, हाइड्रोजन है और वाटर वेपर है, ठीक है। अब वाटर वेपर कहाँ से आ रहा है, क्योंकि जो इसके अंदर वाटर है ना, इसको बहुत हाई टेम्परेचर पे क्या किया, गर्म किया, बहुत हाई टेम्परेचर पे गर्म किया, और वो टेम्परेचर कितना था, तो 800 डिग्री सेल्सियस पर लगभग ये गर्म किया, तो ये वेपर के फॉर्म में पेपर मिला, ठीक है। अब देखो बेसिकली यहाँ पर मिलर और यूरे साहब ने क्या किया कि प्रिमिटिव अर्थ का जो कंडीशन था उस तरीके की कंडीशंस यहाँ पर क्या किया उन्होंने, क्रिएट किया, ठीक है। तो इलेक्ट्रोड की हेल्प से इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज क्रिएट किया बच्चे, और वाटर को बॉईल करके वहाँ से क्या बनाया, वाटर वेपर। और इस कॉनिकल फ्लास्क के अंदर क्या था बच्चे, तो आपका मीथेन था, अमोनिया था, हाइड्रोजन था और साथ में पानी था, ठीक है। अब देखो अगर मैं बात करूं बच्चे, तो जब ये रिएक्शंस पूरी परफॉर्म हुई तो लगभग एक हफ्ते बाद या लगभग आप एक से दो हफ्ते के आप बात के बाद वहां पर इस वाटर के अंदर कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स मिले, ठीक है। और अगर ओपरेन और हाल्डेन के स्टेटमेंट को आप अंडरस्टैंड करो तो उन्होंने बोला था कि जो फर्स्ट लाइफ फॉर्म हुई थी ना बच्चे, वो pre existing non living organic molecule के थ्रू हुई थी, ठीक है। और इसी चीज़ को जब एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया मिलर साहब ने और यूरो साहब ने, तो देखा कि इस वाटर के अंदर क्या मिल रहे हैं बच्चे, तो कुछ अमाइनो एसिड्स मिले। और वो कुछ अमाइनो एसिड्स कौन से थे, एक ग्लाइसिन था, एस्पार्टेट था और एलानिन था, ठीक है। तो केमिक थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution जो है बच्चे, थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution जो है वो किसके थ्रू प्रपोज की गई थी, proposed by Oparin and Haldane के थ्रू। बट प्रूफ किसके थ्रू दिया गया था, तो प्रूफ हमेशा आप याद रखना बच्चे, प्रूफ किसके थ्रू दिया गया था, जो अगर हम प्रूफ की बात करें तो किसके थ्रू दिया गया था, मिलर एंड यूरे साहब ने इसे एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया था, ठीक है। और वहाँ पर ये आइडेंटिफाई किया कि इस वाटर के अंदर कुछ स्टार्टिंग में क्या मिले बच्चे यहाँ पर, तो कुछ ऐसे अमाइनो एसिड्स मिले, ठीक है। अब देखो ये बहुत इंटरेस्टिंग है सभी बच्चों के लिए बच्चे कि लाइफ का ओरिजिन किस तरीके से हुआ है। तो हमने डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज को देखा और उन थ्योरीज के रिजेक्शंस के बाद हमने ये अंडरस्टैंड किया कि बेसिकली जो लाइफ ओरिजिनेट की ना बच्चे, वो pre existing non organic molecule के थ्रू क्या हो रही है, लाइफ फॉर्म हो रही है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन में लिख रहा हूं बच्चे, इस चीज़ को आप हमेशा याद रखना कि देखो यहाँ पे जो ओरिजिन ऑफ लाइफ की अगर आप बात करो बच्चे, तो यहाँ पर देखो हमने बात किया कि यहाँ पर जो water containing, water containing organic compound जो थे बच्चे, वो एक तरह के क्या हैं, अमाइनो एसिड्स हैं, ठीक है। अब इसी बात को आप कनेक्ट करना कि फर्स्ट टाइम जो, फर्स्ट टाइम अगर मैं बात करूं कि अगर मैं बात करूं बच्चे कि पूरी लाइफ कहाँ फॉर्म हुई है, तो वाटरी इन्वायरमेंट के अंदर हुई है, ठीक है। तो आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हो कि all life, all life form were in watery environment only, ठीक है। मीन्स पहली जो लाइफ फॉर्म हुई है वो किसी वाटरी इन्वायरमेंट में ही फॉर्म हुई है, ठीक है। इसी को भी हम बोल सकते हैं this version called as biogenesis, this version called as biogenesis, ठीक है। बायो का मतलब होता है क्या बच्चे, लाइफ, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं बच्चे यहाँ पर, तो डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज को हमने अंडरस्टैंड किया कि बेसिकली यहाँ पर किस तरीके से लाइफ फॉर्म हुई है, ठीक है। अब देखो अगर मैं बात करता हूँ बच्चे कि यहाँ पर, आ, जो लाइफ फॉर्म हुई है ना, उसके कुछ ना कुछ क्या होंगे, फॉसिल्स मिले होंगे, ठीक है। अंडरस्टैंड करने के लिए आप इसको समझना। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फॉसिल्स को, अगर मैं डिफाइन करूँ कि फॉसिल्स होते क्या हैं, तो फॉसिल्स को डिफाइन करने के लिए आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि the mineralised, mineralised remain of an an plant, ठीक है, कुछ प्लांट्स भी मिले फॉसिल्स के फॉर्म में एंड कुछ एनिमल्स के भी फॉसिल्स मिले, ठीक है, प्रिजर्व्ड, ठीक है, evidences, evidences of ancient life, ठीक है, एंशिएंट लाइफ। इस चीज़ को आप बस अंडरस्टैंड करो और अगर आंसर्स रिफॉर्म करना हो बच्चे तो इसे आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो कि बेसिकली प्लांट और एनिमल के जो फॉसिल्स हैं ना वो प्रिजर्व्ड हैं, किसको इंडिकेट करें तो हमारी जो एंशिएंट लाइफ थी ना उसको इंडिकेट कर रहे हैं। अब ये बात करते हैं बच्चे, अगर मैं अर्थ के को थोड़ा सा डिवाइड करूं बच्चे, तो सपोज जो अर्थ के तीन बेसिक पार्ट हैं बच्चे, इसको आप अंडरस्टैंड करना कि सपोज मैं पूरे इस अर्थ को ना लेयर के फॉर्म में डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, लेयर के फॉर्म में डिवाइड कर रहा हूँ। तो ये क्या है बेसिकली, अर्थ है, ठीक है। अब देखो, अगर मैं बात करूं कि अर्थ की जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है ना बच्चे, जहां पर बहुत सॉलिड और बहुत सारे क्या प्रेजेंट होते हैं, तो रॉक्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ क्या प्रेजेंट है बच्चे, तो ये पहली चीज़ तो कैसे हैं, सॉलिड है, और यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, रॉक प्रेजेंट है, ठीक। उसके अंदर अगर आप आते हो बच्चे, इसके अंदर अगर आप आते हो तो बेसिकली क्या प्रेजेंट है, लिक्विड पार्ट प्रेजेंट है, ठीक है। इसी लिक्विड वाले पार्ट को आप क्या बोलते हो, मोल्टेन, ठीक है, क्या बोलते हो, मोल्टेन, ठीक है। अब यहाँ पर जो लिक्विड वाला पार्ट है, ये जो लिक्विड वाला पार्ट है इसको आप क्या बोलते हो, मोल्टेन। और इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, तो इसके अंदर प्रेजेंट है अर्थ का सेंटर, जिसको आप क्या बोलते हो, कोर। तो कोर क्या है, कोर कुछ और नहीं, सेंटर ऑफ अर्थ है, सेंटर ऑफ अर्थ। तो अगर मैं बोलूं तो ये अर्थ की कोर हो गई, इसके बाहर लिक्विड वाला पार्ट है, इसके बाहर क्या है प्रेजेंट बच्चे, तो रॉक वाला पार्ट प्रेजेंट है। और यहीं पर आपके अगर लेयर्स को डिफाइन किया जाए बच्चे, तो ये आपकी आती है, क्या होती है बच्चे, इसको लिथोस्फीयर बोलते हैं, और ये आपकी स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को हम डिटेल्स में अंडरस्टैंड करेंगे। तो फॉसिल हमारे यहीं पर मिलते हैं, ठीक है, जो बेसिकली रॉक्स पर इंडिकेट करते हैं ना। तो इन सारी चीज़ों को हम और भी डिटेल्स में अंडरस्टैंड करेंगे। तो अभी आप ये अंडरस्टैंड करो बच्चे कि जो थ्योरी ऑफ केमिकल Evolution है वो ओपेरिन और हाल्डेन के थ्रू दी गई थी, और इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किसने दिया था बच्चे, तो मिलर और यूरे साहब ने दिया था। साथ में अगर इस सिलेंड्रिकल के अंदर आप अगर आप बात करो बच्चे कि इन गैसेस का क्या रेशियो था, तो हमेशा याद रखना कि methane two is to one is to two के फॉर्म में प्रेजेंट थी। तो मीथेन, अमोनिया और एच टू, ठीक है। अब इसके बाद का जो कंटेंट है ना बच्चे, हम अगर बात करते हैं यहाँ पर, तो हम इसको अंडरस्टैंड करेंगे कि जो भी ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो रेडिएट हुए हैं, जो भी ऑर्गेनिजम्स में Evolution के दौरान चेंजेस हुए हैं ना बच्चे, तो उनको हम होमोलोगस स्ट्रक्चर और एनालोगस स्ट्रक्चर्स के रिस्पेक्ट में अंडरस्टैंड करेंगे। तो बच्चे आप मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करो ताकि सभी का बेनिफिट हो। Evolution जो है ना बच्चे, वो थोड़ा सा बहुत सारे डॉट्स को कनेक्ट करने के बाद आप अंडरस्टैंड कर पाते हो कि बेसिकली जो ओरिजिन ऑफ लाइफ हमारे अर्थ पर हुई वो किस तरीके से हुई है। तो अगर आपने मेरे चैनल पर इसके प्रीवियस ईयर की वीडियोस नहीं देखा है तो आप जा कर के उन वीडियोस को देखो, बहुत हेल्प करेंगे। और मैं आप सभी को बोलूँगा कि एटलीस्ट आप इन वीडियोस को देखने के बाद अपनी खुद की नोट्स प्रिपेयर करो और अपनी जो भी कोई रेफरेंस बुक है, सबसे बेस्ट बुक तो है आपकी NCERT. NCERT तो रीड करो ही करो, साथ में साथ अगर आप कोई बुक्स और पढ़ सकते हो तो पहले आप NCERT पढ़ो, फिर उसके बाद कोई दूसरी रेफरेंस बुक को रीड करो, ठीक है। तो अगली क्लास में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि जो स्ट्रक्चर हैं, जिसमें अगर हम बात करेंगे कुछ होमोलोगस स्ट्रक्चर हैं, कुछ एनालोगस स्ट्रक्चर हैं, इनके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो बच्चे सभी को मैं बोलूँगा कि इस मेरे चैनल के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share करो ताकि सभी बच्चों का बेनिफिट हो। जो भी बच्चे आज के टाइम में विदाउट बिना पैसे के पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब से बेस्ट प्लेटफॉर्म कोई भी नहीं है। आप इस चीज़ को याद रखो, जिनके पास लैकनेस है ना बच्चे, उनके पास बहुत दिक्कत होती है, लेकिन आ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो यूट्यूब से पढ़ करके बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो मैं सभी को बोलूँगा कि ऐसे लर्न करो और ऐसे लाइफ में अपने आप को ग्रो करो। Thank you.